नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागतें दोसों आपको बता दें कि नौ मार्च के शुबह एक गारा बजेशे जया दोसों यह शुमेशे आपके जुनकाल में बगवान सुरी गनेजी के शुबाशी बड़े चमतकार होने वाले हैं जिया दोसों दरशन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह शुमेशे बुद्धवार का दिन होगा बुद्धवार का दिन जोतिश शास में महा गनेजी का शब्से महत्पुन दिन है और यह शुमेशे आपके जुनकाल में इनके श्रबाशी कुछ ऐसे गटनाएं होने वा भी हाथ लगने वाली है जिया दोसों आपको पताते हैं कि भगवान श्री ग्रेशी रिद्धी सद्धी और शुक्ष मर्दी के कारक माने गए और जिनके भी जुनकाल में इनके किरपा हो जाए उनका बेड़ा पार हो जाते हैं जिया दोसों और यह श्रमे भगवान श्री में भी शुधार होंगे कि दोस्तों भगवान श्री ग्रेशी के श्रबाश्षी आपको बहुत दीलाब पराप्त होने वाले हैं आपको बता दें कि आपके घर के महौल में आर्थिक तंगया खत्मोंगी के दियर के छिर में भी आपको बड़ा लाव एश्मे दिखनों को उ भगवान श्री ग्रेशी के श्रबाश्षी और करों कि ये शुब इस्तिति के कारण आपको कई चत्रों में बड़ी उप्रब्दी प्राप्त होने वाली है एश्में दोस्तों आप मोंके खुर्णा गवाएं और उनका शर्द्प्यों करें तो दोस्तों में वीडियो को बि भगवान श्री ग्रेशी के श्रबाश्षी आपके श्रद्प्यों के महल में और पारविजियों में क्या क्या शुधार होंगे तो दोस्तों अंतरत देखेगा उश्ये पहले दोस्तों जोवेक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे सरदा भावशे जैश बेखेगर बैल आइकन को प्रेश करके औल पर्स लैट कर ले तो हैं दोस्तों वीडियो को प्रारहम करते हैं दोस्तों कोच महत्पन नए श्रमपर कैस में अस्थापिद होंगे जोकि भावशमदी आपके लिए लाप दायव श्राकुद होंगे दोस्तों ये जो शमय है अपने भविशमंदी उजनाओं को मुर्त रूप देने का उचित समय होगा शाधि दोस्तों कोई शुख्रकार भी यश्मे संपन होगा यश्मे आपको अपनी काबलेत परदर्शित करने का बहतिनी मोगा भी मिलेगा और दोस्तों ये जो में आप कापे अच्छा परदर्शन भी इन में कर पाएंगे इसके उप्राद दोस्तों ये जो में व्यक्तिकत स्वार्थ की वज़शे खटास आ सकती है ये जो में शुखाव में चिर्चला पन रहेगा शांती की चाह में किसी धार्मिक अस्तल पर जाने की आपकी एक्छा रहेगी शादे दोस्तों फिजूल कर्शों पर ये जो में आपको रोक लगाना आपके लिए बहुत ही आउश्यों होंगे इसके उप्राद दोस्तों आपके लिए जो शमिय होंगे इसके उप्राद दोस्तों आपके लिए जो शमिय होंगे तो पर के बात के जो परिष्टिदिया होंगी दोस्तों ज्यादा अनुकुल रहेंगी आप अपना मन चहां मुकाम यश में आसल करेंगे दोस्तों परिवार चता आर्थिक मामलों के प्रती भी आपका ध्यान रहेगा दोस्तों दिन्चरियाश को शुकुन भरा बनाने के लिए आप जो है कुछ कदम उठाएंगे विशेश कर महिला वर्क अपने घर तेथा बाहर दोनों कारियों में तालमिल बिठाती हुए आगे बढ़ेंगी इसको प्राण दोस्तों यश में अधिक प्रिश्वम के शाथ सा ध्यारी भी आपको रखना होगा अर्तिक मामलों में प्रिवार के बजट आदी में जो है खास ध्यान रखना होगा अत्यतिक वैस्ता की वज़र शीप कुछ कर्मजोरी भी यह समय महसुस होगी दोस्तों यह समय अपने लक्ष शेभी आप भटक सकते हैं तो दोस्तों इसको अध्यान रखें इसको प्राण दोस्तों आपके लिए जुश्वम होगे यह समय आपके आशपास लोग होने के बावजुद भी आपको जो है अकिला पहन महसूस हो सकता है दोस्तों लोगों की भानुता जरुतों को आपके दोवारा पूरी करना आपको आनन देता है फिर भी दोस्तों खुद की जरुतों को और दोवारा पूरा ना होते देख आपको थोड़ा सा यश्मे दुख भी होगा इसको प्राहन दोस्तों यहाश्व में आपकी निर्वाह करने में आप शुक्षम रहेंगे मानसंग सांतीव से पुर्ण दिन वईतित होगा दोस्तों आप कुछ यहाश्व कारी भी करेंगे जिन से आपकी रश्णात्मक शामने आएंगी दोस्तों यहाश में घर में शंतान की बिवाश मंदी तैयारियां भी जोर सोर सी रहेगा दोस्तों किश्वी बात को लेकर आत्म विश्वास में कमी रहेगी यहाश में अपने प्रेतनों को अपने प्रेतनों में बहुत अधिक मेहनत करने की आउशकता होगी दोसों केशी भी परकार का रिक्ष यश्मे आप ना ले अनिता नुक्षान भी हो शकता है पिछले पुश्मे से चली आरी शंका तनाओ आधिश यश्मे विराम मिलेगा, यश्मे धन कमाने के नए ने प्रयाश भी होँगी दोस्तों किसी भी काम की यश में अच्छी शुरूआत होंगी स्राज़गरी कारिकरम में आपकी उपस्तती यश में सहार नी रहेगी परिवार के शाथ कहीं बाहर घुमने फिरने भी आफिर खाना खाने भी आप जा सकते हैं ईश्कुराञां दोस्तों यहाशमी ध्यान रखें, कि आपका कोई नहीं दिकी ही आपके साथ विस्वास घहत कर्शकता है। दोस्तों वह नीए वा पिर क्रोथ पर यहाशमी नेंतरन रखें। दोस्तों वय में कोटूत्यू रखें अनेता धार्मिक समस्या भी आशकती है इसको प्राहन दोस्तों आपके लिए जो समय होगी किसी पर भी या फिर किसी परकार के वाईजन से आप यह समय दूर ही रहें तो बेहतर होगा तथा वहां शावधानी पूर्वक चलाएं इसको प बतलाव देख पाना आपके लिए शंब होगा प्रॉप्री खेदने की अगर सोच बजार कर रहे हैं तो दोस्तों इसको इस विचार को वास्तिवता में लाने के लिए और वक्त भी लग शकता है तो दोस्तों अब यह श्मी आप धहरिशे काम ले इसके उप्राहन दोस्तों यह श्मी आपकी केरेर के लिए जो समय होगी दोस्तों यह श्मी में कंप्पीटर मोवाईल विग्यापन आदि से जुड़े वाविशाय बहतरिन मुणाफा कमाएंगे शंपरकों का दायरा जो है बढ़ने से आपकी वाविशाय के तिदियों में भी यह श्मी बढ़तरी हो बैतर होंगे इश्कु प्रांद दोस्तों यह श्मी वर्तमान वयोशाय गतिवदियों पका विस्तार करने के लिए कुछ योजनाय बनेंगी दोस्तों भागदोड की इस्तिती भी रहेगी प्रन्तु प्रयाशों में शबलता भी आपको प्राप्त होगा अगर आप अपना श्टाप या फिर नोकर बदलना चाते हैं तो दोस्तों यह शुछ समय है श्रही समय होगा इसको प्रांद दोस्तों यह श्मी आपके केरेर के लिए अपके वैशाय के लिए शॉय होंगे दोस्तों कारे छित्र में आप अपनी परतिवाव पिर उर्जादवारा हर चुनोती को शुरुकार करेंगे प्रतु अपने लक्ष के प्रति बहुत अधिक एकागर चित्र होने की आपको आशुकता होगी मीडिया लेखन या फिर रंग मंच आदी से जुड़े लोगों के लिए बैतरिन शमय होगा दोस्तों काम की अधिक्ता की वज़शे घर और ऑफिस में तालविल बिठाना थोड़ा शामोश्किल रहेगा इसको फ्रान दोस्तों या शमय आपके केरेर के लिए जुशे में होंगे पूरा ध्यान काम पर ही रहेगा और दोस्तों या शमय आपके दोरा कीएगे कार दोरा बड़ा आउस्वर भी आपको मिल सकता है इसको फ्रांद दोस्तों ये अश्म में आपके करेर के लिए जो समयों होंगे आपके वाईशाय के लिए जो समयों होंगे दोस्तों नोकरी तदा वाईशाय में आप कुछ ऐसे कदम उठाएंगे जो एकदम शाहिशाबित होगा लेकिन दोस्तों लोग भी आपके कायल चमता क जो है काईल हो जाएंगे आपके पक्ष जो है मद्बूर यह रहेगा परंतों साती खर्चों की भी अधिकता बनी रहेगी दोस्तों शिर्फ इंतना ध्यान रखना है कि अपनी प्लानिंग किसी से स्यार ना करें क्योंकि दोस्तों यह आपके लिए नुफशान धायक को शकता ह इस पर आज की दिन आप ध्यान दें तो आपके लिए बहतोर होगा शादी दोस्तों यहाश में आपके लवलाइब के लिए जो समय होंगे पती पदनी की बेच उतिस समाजर बना रहेगा तता घर में खुजी वा फिर मोज मस्ती का भी वातारण बनेगा दोस्तों गलत शम्मेंदों का परभाव आपके घर तता और विशाय पर भी पड़ सकता ह है इसलिए दोस्तों इन से शावधान रहें इसको पराण दोस्तों यहाश में घर परिवार ततार इस्तेदारों के परती अपने जुम्यदारियों को अच्छी तरसे आपने महाने में भी सक्षम रहेंगे दोस्तों यहाश में अगर आपकी श्वास को लेकर बात करें तो द सब्सक्राइब ये दिन्चरिया को येसमें वहस्तित रखना आपको श्रिगरी उर्जावान तथा स्वास्त बना देगा इसके उपरान दोस्तों येश में आपके स्वास्त के लिश्य से में होंगे दोस्तों काम की अधिक्ता के वज़े स्वास्त के मामले में लापरवाई हो सकती है अपनी दिन चरिया को जो है वयोस्तित बना कर रखना आपके लिए त्यावश्य होगा शाती दोस्तों सुरक्चा समधी निमो का भी आप बालन करें